जे स्री कृष्णा आई ये जानते हैं चैत्र पुड़िमा के दिन करें एक खाश उपार मा लच्मी करेंगी घर में पैसों की बरसाथ हिंदु मा की अंतिम्तिथी को पुड़िमा कहते हैं आई ये जानते हैं चैत्र पुड़िमा के दिन करें ए उपार सास्त्रों के मुतावि पूरिमा के दिन पीपल के बिरिच में मालचमी का आगमन होता है ऐसे में इस दिन सुबह अशनान के बाद पीपल में कुछ मीठा चढ़ा कर जल अर्पित करना चाहिए ऐसा करने से आर्थिक स्थिती बेहतर हो जाती है बैवाहिक जीवन में खुश हाली के लिए भी पूरिमा तिथी खास मानी जाती है माना जाता है कि अगर पती पतनी साथ में चंद्रमा को अर्ग देते हैं तो उनके बैवाहिक जीवन में मधूरता बरकरार होती है चैत्रमा के दिन मालच्मी की खृपाप्राप के लिए उन्हें ग्यारह कोडियां अर्पित करें इसके साथ ही उन्हें हल्दी का तिलक लगाएं इतना करने के बाद अगले दिन कोडियों को किसी लाल कप्रे में बाद कर धन वाले अस्थान पर या तिजोरी में रख दे मान्यता है कि ऐसा करने से धन में बरकत होती है चैत्र पूडिमा के दिन चंद्रोदय के समय कच्चे दूध में चावल मिलाकर ओम शास्त्री सस्त्रोश चंद्रमा अशे नमह या ओम एम क्लीम सोमाय नमह इस मंत्र को बोलते हुए चंद्रमा को अर्ग दे ऐसा करने से धीरे धीरे आर्थिक समस्याएं खत्म होने लगती है